बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Welcome to my YouTube channel cook with Aqeela Yameen. आज मैं आप लोग के साथ जो Recipe शेयर करने जा रही हूँ, बेसिकली वो एक वीवर की रिक्वेस्ट है। तो उन्होंने मुझसे कहा था कि मैं halwa poori की Recipe शेयर करूँ, तो इंशाअल्लाह मैं आप लोग के साथ कंप्लीट Recipe शेयर करूँगी, लेकिन पार्ट्स में। तो आज हम फर्स्ट एपिसोड में आप लोग के साथ शेयर करेंगे chole ki tarkari की Recipe या फिर chole ka salan की Recipe, जो बेसिकली halwa poori के साथ सर्व किया जाता है। तो वीडियो के स्टार्टिंग क्लिप को देखकर ही आप लोग को अंदाज़ा हो रहा होगा कि Recipe थोड़ी सी डिफरेंट होने वाली है। तो इंशाल्लाह Recipe में जो भी इंग्रेडिएंट्स यूज़ करेंगे उसके पीछे उसका रीज़न भी शेयर करेंगे आपके साथ। वीडियो हमेशा की तरह डिटेल्ड है मगर शॉर्ट है। तो आइए चल के बनाना शुरू करते हैं chole ki tarkari की Recipe. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ हमने लिया है एक मीडियम साइज़ का टमाटर, एक मीडियम साइज़ की प्याज, 4 अदद मैंने यहाँ पर लहसुन के जवे लिए हैं, 1 इंच का अदरक का टुकड़ा और 5 अदद मैंने हरी मिर्चें ली हैं। टमाटर को मैंने सेंटर से हाफ़ कर दिया है ताकि हमें मालूम हो जाए कि टमाटर अंदर से ख़राब तो नहीं है, और हरी मिर्चों की डंडियों को मैंने सेपरेट कर दिया है। तो यहाँ पर हमने इसे पैन के अंदर ऐड कर दिया है, साथ ही 2 कप पानी ऐड कर दिया है। अब हम इन सब्जियों को बॉईल कर लेंगे। तो जैसे ही इसके अंदर बॉईल आ जाएगा हम इसे कवर कर देंगे और लो हीट पर हम इसे बॉईल करेंगे तकरीबन 10 से 12 मिनट के लिए। तो 10 से 12 मिनट तक हमने इसे बॉईल कर लिया है। फ्लेम को मैंने बंद कर दिया है। अब हम इसे ठंडा कर लेंगे और ठंडा करने के बाद हम इसे पानी समेत ही ब्लेंडर में ऐड करके इसका एक गाढ़ा गाढ़ा पेस्ट बना लेंगे और उसे हम आगे चल के Recipe में इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पर वीडियो को शॉर्ट करने के लिए मैंने चनों को पहले से बॉईल करने के लिए रख दिया था। मैंने आधा किलो चने लिए थे, उन्हें मैंने अच्छी तरह 2 से 3 दफ़ा वॉश करने के बाद पानी के अंदर सोक कर दिया था। 8 घंटे सोक कर लें या फिर ओवरनाइट भी आप इसे सोक कर सकते हैं। सोडा वगैरह मैंने कुछ भी ऐड नहीं किया था। उसके बाद मैंने इसे पानी में डाल के बॉईल कर लिया था। हाफ टी स्पून के बराबर मैंने इसके अंदर नमक ऐड कर दिया था। छोले हमारे 90% तक डन हो चुके हैं, गल चुके हैं। अब यहाँ पर हम इसके अंदर ऐड करेंगे मसूर की दाल 2 टेबल स्पून। मसूर की दाल को मैंने वॉश कर लिया था। मसूर की दाल ऐड करने से ग्रेवी जो है वो थिक बनेगी, उसमें थिकनेस आएगी और इसका जायका भी बहुत अच्छा आएगा chole ki tarkari के अंदर। तो मसूर की दाल को ऐड करने के बाद भी हम इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद कवर करके लो हीट पे पकाएंगे जब तक ये अच्छे से गल ना जाए। तो छोले भी हमारे जो 90% तक डन थे वो भी अच्छे से पक चुके हैं, गल चुके हैं। मसूर की दाल भी हमारी गल चुकी है। अब हम इसे एक स्ट्रेनर की हेल्प से छान लेंगे और जो इसका पानी निकलेगा उसे हम वेस्ट नहीं करेंगे, उसे हम सेपरेट उठा के अलग रख देंगे आगे चल के Recipe में यूज़ करने के लिए। यहाँ पर अब मैंने पैन के अंदर 1 कप Cooking ऑयल ऐड कर दिया है। जैसे ही Cooking ऑयल थोड़ा सा गर्म हो जाएगा तो मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी 1 टेबल स्पून ज़ीरा। ज़ीरे को हम 1 मिनट तक फ्राई करेंगे ऑयल में।
और अब जो हमने ब्लेंडर के अंदर पेस्ट बनाया था सब्जियों का, उसे यहाँ पर ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर इसे हम ऐड करने के बाद 1-2 मिनट तक अच्छे से फ्राई करेंगे ऑयल में मीडियम हीट पर। तो ये जो वेजिटेबल्स का पेस्ट मैंने इसके अंदर ऐड किया है, इससे ग्रेवी के अंदर थिकनेस भी आएगी और साथ ही साथ इनके फ्लेवर्स भी बहुत अच्छे लगते हैं ग्रेवी में। थिकनेस के लिए मैं इसके अंदर एक और इंग्रेडिएंट ऐड करूँगी, वो है आलू। मैंने एक मीडियम साइज़ का आलू लिया था, उसे मैंने पील ऑफ करके वॉश करके बॉईल करके रख लिया था। उसके बाद मैंने इस बॉईल किए हुए आलू को ब्लेंडर के अंदर ऐड करके ज़रूरत के मुताबिक थोड़ा सा पानी ऐड करके इसका पेस्ट बना लिया था। तो वो पेस्ट भी मैं इसके अंदर यहाँ पर ऐड कर दूँगी। अब यहाँ पर हम इसके अंदर कुछ मसाले ऐड करेंगे। नमक मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ 1 टीस्पून, या फिर हस्ब ज़ायका इस्तेमाल कीजिएगा। पिसी हुई लाल मिर्चें ऐड कर रही हूँ हाफ़ टी स्पून, हल्दी पाउडर हाफ़ टी स्पून, कुटी हुई लाल मिर्चें मैं इसमें ऐड कर रही हूँ 1 टीस्पून, पिसा हुआ धनिया ऐड कर रही हूँ 1 टीस्पून, साबुत धनिया मोटा मोटा कुटा हुआ ऐड कर रही हूँ 1 teaspoon, black pepper powder add कर रही हूँ हाफ़ टी स्पून, चिकन पाउडर मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ हाफ़ टेबल स्पून। किसी भी अच्छे ब्रांड का इस्तेमाल कर सकते हैं, चिकन पाउडर से भी बहुत अच्छा फ्लेवर आता है ग्रेवी में। तो यहाँ पर हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, इसकी अच्छे से भुनाई करेंगे ताकि इसका ऑयल सेपरेट हो जाए और मसाले हमारे अच्छे से भुन जाएँ। अब जो हमने चनों को बॉईल कर लिया था मसूर की दाल ऐड करके, उसे भी हम यहाँ पर शामिल कर देंगे इसी मसाले में। इसे हम अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें ऐड कर देंगे दही 1/4 कप, जिसे मैंने पहले से फेंट के रख लिया था, और इसे भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे और 1-2 मिनट तक पकाएंगे ताकि जो दही का पानी है वो भी ड्राई हो जाए और ऑयल भी सरफेस पे आ जाए। तो ऑयल भी यहाँ पर सरफेस पे आ चुका है। अब जो हमने चनों को बॉईल करने के लिए पानी इस्तेमाल किया था और उस पानी को हमने सेपरेट करके रख लिया था, तो वो पानी हम यहाँ शामिल कर देंगे। तो जब आप चने बॉईल करेंगे तो पहले से आपको इस बात का ख्याल रखना है कि पानी इतना होना चाहिए जिसे हम बाद में ग्रेवी बनाने में इस्तेमाल करें। तो अब इसके अंदर बॉईल भी आ चुका है, तो इसे हम मज़ीद 5 से 6 मिनट तक मीडियम हीट पर पकाएंगे कवर करके, ताकि जो हमने इसके अंदर चने ऐड किए हैं उसके अंदर सारे मसालों की खुशबू और जितना भी जायका है वो सारा अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। तो 5-6 मिनट तक हमने इसे पका लिया है मीडियम हीट पर। वो जो हमने इसके अंदर वेजिटेबल्स का पेस्ट बनाकर ऐड किया है उससे आपकी ग्रेवी इसी तरीके से अच्छी बनेगी। तो अब आप यहाँ पर इसकी ग्रेवी चेक कर सकते हैं, इसकी थिकनेस चेक कर सकते हैं। बिल्कुल भी ऐसा नहीं है कि चने अलग जा रहे हों और इसका पानी या फिर शोरबा अलग जा रहा हो। अब यहाँ पर हम आपको छोले चेक करवा देते हैं, बिल्कुल अच्छे से टेंडर हो चुके हैं छोले। अब यहाँ पर हम इसके अंदर ऐड करेंगे हाफ़ टी स्पून गरम मसाला पाउडर और इसे हम एक दफ़ा कर देंगे अच्छे से मिक्स। 1/4 कप Cooking ऑयल को पहले मैंने गरम कर लिया था, उसके अंदर मैंने 1 टीस्पून के बराबर कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर ऐड कर दिया था। तो उसका तड़का हम यहाँ पर लगा देंगे।
इस तड़के को लगाने से आप देख सकते हैं इसमें बहुत अच्छा सा रोगन आएगा। इसका कलर देखें आप, बिल्कुल वैसे ही लग रही है दिखने में जैसे हम बाज़ार में halwa poori खाते हैं, उसके साथ जो छोलों की तरकारी या फिर सालन सर्व किया जाता है। और लिटरली 100% मैं श्योर हूँ कि इसका जायका उससे भी ज़्यादा बेहतर होगा। जब आप इसे ट्राई करेंगे ना तो आप इंशाल्लाह ख़ुद कहेंगे कि इसका टेस्ट बिल्कुल ही अलग ही लेवल का है। अब यहाँ पर हम इसके अंदर थोड़ी सी कटी हुई हरी मिर्चें ऐड कर देंगे और इसी तरीके से थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड कर देंगे अपनी ज़रूरत के मुताबिक, जितना आपको पसंद हो। और इसे कर देंगे हम अच्छे से मिक्स। तो I hope आप लोगों को ये Recipe मेरी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, आगे भी शेयर कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे subscribe ज़रूर कर दीजिएगा। फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में इसी Recipe के अनदर एपिसोड के साथ। जब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।